क्या जमाना आ गया है गुम्टी में दुकान रक्तर किसी तरह अपने परिवार की जीवी का चला रहे यूवक ने गाउं के दो शरारती लड़कों को दो रुपे का गुटका उधार देने से मना कर दिया तो दोनों से यह बात सैं नहीं हुई और दोनों ने उसकी दुकान को आके हवाले कर दिया पीडित की शिकायत पर पूलिस दोनों आरोपयों को पकड़ कर थाने ले आई दरशल यह मामला उत्तर परदेश के राय परेली शिवगर थाने शेतर के बैंती कस्वे का है जहां रहने वाला रिंकू यादव प्रात्मिक विध्याले बैंती प्रथम के पास एक गुम्टी में दुकान रखकर अपने परिवार को भर्ड पोशन कर रहा था पीडित ने बताया कि शाम को कल गाउं के मन्नू पुत्र मनोजव परदीप कुमार पुत्र रमेश साहु आय और उससे दो रुपे का उधार गुटका मांगने लगी जिस पर उसने उधार देने से मना कर दिया जिससे नरास दोनों ने सुबह होने तक गुम्टी का दुकान जला दी और उसको खाप कर दी रिंकु दुकान बंद करके जैसे ही घर गया प्राते काल करीब तीन बजे उसकी दुकान धूधू कर जनने लगी तो गाउं में अफरा तफरी मच गए चीक पुकार सुनकर दोड़े ग्रामियों ने कड़ी मशक्कत के बाद केसी तरह आग पर काबू पाया किन्तो जब तक आग पर काबू पाया जाता सब कुछ जलकर राख हो चुका था यह हमारी घरंटी हैं इस फिर क्या होगा हमने नो दुकान बढ़ा दी एक तो उसने आग लगा दी ओमारी दुकान जालका राख होगे तो मेर साग को पुलिस को अग रहा हाग कब लगाई तो फिर क्या हुआ दो नेमर पुलिस ने था पकर को लगल को प्राटी आया हुए तो इसमें पता चला है कि उसमें आग लगा दी गई है। आज गारान न जोती गार्डन चाहिए पाने के लिए बेल इकन को खिलिक और हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें। भंडे वाली।